अस्सलाम वालेकुम। आज हम बहुत ही टेस्टी आलू और french beans ki sabzi बनाने जा रहे हैं, तो आइए देख लेते हैं इसको हम कैसे बनाएंगे। आलू बीन्स बनाने के लिए हमने 250 ग्राम french beans ली हैं। उनको हमने अच्छी तरह से धोकर काट लिया है और अब हम कढ़ाई में तेल डालेंगे। तेल आप अपने हिसाब से डालें। फिर ऐड कर देंगे इसमें चुटकी भर हींग, एक छोटा चम्मच ज़ीरा। थोड़ा फ्राई करेंगे और फिर इसमें शामिल कर देंगे चार से पाँच लहसुन की कलियाँ बारीक कटी हुई। लहसुन को भी थोड़ा फ्राई करेंगे ताकि इनके फ्लेवर्स तेल में आ जाएं और ऐड कर देंगे तीन हरी मिर्च लंबी कटी हुई। हरी मिर्च को भी तमाम इंग्रेडिएंट्स के साथ फ्राई करेंगे और एक मीडियम साइज़ की प्याज बारीक चॉप करके डाल देंगे। प्याज को हम गोल्डन नहीं करेंगे, बस थोड़ा सौते करेंगे, तीन चार मिनट पकाएंगे और इसमें ऐड कर देंगे तीन मीडियम साइज़ के आलू। आलू को भी प्याज, लहसुन और हरी मिर्च के साथ फ्राई करेंगे। अब हम इसमें कुछ पाउडर मसाले शामिल कर रहे हैं। हमने आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच नमक ऐड कर दिया है। नमक मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें। मसालों को थोड़ा पकाएंगे आलू के साथ, तकरीबन दो तीन मिनट पकाएंगे। आंच को हम हल्का रखेंगे और अब हम इसमें शामिल कर देंगे french beans. बीन्स को भी आलू के साथ मिक्स करेंगे और ढककर हल्की आंच पर इसको दस मिनट पकाएंगे। दस मिनट हो गए हैं। हम हल्के हाथों से चम्मच चलाएंगे और अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक मीडियम साइज़ का टमाटर। टमाटर को भी आलू बीन्स के साथ मिक्स करेंगे और दो मिनट इसको फिर ढक कर पकाएंगे। दो मिनट हो गए हैं। आलू बीन्स और टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं।
तमाम इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम को अब हम हाई कर देंगे और अब हम इसमें शामिल कर देंगे आधा छोटा चम्मच आमचूर पाउडर। एक बार फिर अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। देखिए आलू हमारे गल गए हैं। अब हम इसमें ऐड कर देंगे आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर, थोड़े से चिली फ्लेक्स, ये ऑप्शनल है, और मुट्ठी भर हरा धनिया। एक बार फिर हल्के हाथों से तमाम इंग्रेडिएंट्स को मिक्स करेंगे। और इसको ढककर दो मिनट और पकाएँगे ताकि सारे फ्लेवर्स कंबाइन हो जाएँ। और लीजिए हमारी डिलीशियस आलू बीन्स की सब्ज़ी तैयार है। आइए सर्व कर लेते हैं। हमने इस रेसिपी में पानी का यूज़ बिल्कुल नहीं किया है। सब्ज़ियाँ अपने ही पानी में पकी हैं। देखिए कितनी कलरफुल डिश बनी है हमारी। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।